Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स आप लोग कैसे? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे कैरी बैग लिया हुआ, क्योंकि अक्सर ये क्या होता है कैरी बैग हम लोग ऐसे ही वेस्ट फेंक देते हैं, जो कि इसका यूज हम जल्दी नहीं करते हैं। लेकिन इसका आज मैं बहुत ही अच्छा सा यूजफुल टिप्स आपके साथ शेयर करूँगी। अगर हाँ, अगर आपको ये यूजफुल लगे तो फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने ये कैरी बैग का जो हैंड, जिस तरफ से हैंड पकड़ते हैं वहाँ से मैंने इसको कट कर लिया आधा, और फिर जो साइड साइड होते हैं तो इसका मैंने ये जो है पोर्शन ये ले लिया है फ्रेंड्स। तो अभी आप देखिएगा इसका मैं बहुत ही अच्छा सा यूजफुल टिप्स से बताऊंगी कि आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते हैं फ्रेंड। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको जो चौकोर में पहले इसको डिवाइड किया, फिर उसके बाद इसको मैं सर्कल में कर रही हूँ। तो इसी तरीके से आपको छः या सात पीसेस इस तरीके से काट लेना है। और ये आप देख सकते हैं, हाँ लेकिन हाँ जो भी कैरी बैग है वो थोड़ा सा साफ़ रहना चाहिए। अगर वो साफ़ नहीं है तो आप इसको वॉश कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसकी मैंने चार पांच लेयर इकट्ठा काट लिया है। और इस तरीके से जो आजकल फ्रूट्स क्रीम या मॉइस्चराइज़र क्रीम के जो डिब्बे होते हैं या कोई भी आपके पास कंटेनर छोटा बड़ा जो कुछ भी हो, जो भी आपके पास अवेलेबल हो तो उसको आप ले लीजिए। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको यहाँ पे इस डिब्बे में इसको रख दिया है। अब आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे क्या बनाने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स अक्सर क्या होता है जब भी हम कहीं बाहर जाते हैं मेकअप वगैरह करते हैं तो क्या होता है हमारे पास मेकअप रिमूवर होता नहीं है, और जो कि हम डायरेक्टली अपना जो फेस होता है उसको वॉश कर लेते हैं, जो कि ऐसा कभी करना नहीं चाहिए क्योंकि हमारे फेस पर रैशेस हो सकते हैं, छोटे-छोटे दाने आ सकते हैं। तो हम क्या करेंगे इस तरीके से जो ये हमारा टोनर है ये आयुर का आता है, ज़्यादा महंगा नहीं आता है, कम से कम चालीस से पचास छोटा भी पैक आता है इसका। तो आप या फिर चाहे तो गुलाब जल हो आप उसको भी ले सकते हैं और उसको इसमें डालकर इसको अच्छे से डिप हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर ये डिप रहेगा तो बहुत ही अच्छे से मतलब हमारा जो फेस होगा वो अच्छे से वाइप्स हो जाएगा। और मैंने यहाँ पे थोड़ी सी खुशबू के लिए थोड़ा सा गुलाब जल भी ऐड कर दिया है। अगर आपके पास टोनर नहीं है, मैं कह रही हूँ आप केवल गुलाब जल से भी इसका यूज कर सकते हैं, इसमें डाल सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं ये हमारा अच्छे से इसमें डिप हो चुका, जो भी मैंने इसमें लिक्विड डाला है। तो अभी आपको मैं दिखा सकती हूँ कि ये मेकअप जो कुछ भी लिपस्टिक वगैरह या मेकअप जो भी आप करते हैं, तो मैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पर आपको केवल लिपस्टिक को ही छुड़ा कर दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए बहुत ही आसानी से हमारा जो आपका चाहे जो लिक्विड मैट कोई भी लिपस्टिक हो जो जल्दी से छुटनी नहीं है, तो साफ़ नहीं होता है, तो आप इस तरीके से इससे साफ़ कर सकते हैं बहुत ही ईजिली, बहुत ही आसानी से। चाहे और अगर आप मेकअप करना चाहते हैं, अगर आप कहीं बाहर हैं, आपके फेस पर डस्ट वगैरह है या कहीं पर भी, तो आप अपना फेस वाइप्स करना है, साफ़ क्लीन कर रखना है, तो आप इस तरीके से अपने फेस को भी क्लीन कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा सा यूजफुल टिप्स है फ्रेंड्स। अगर बच्चों के लिए अगर आप बनाते हैं तो गुलाब जल ही ऐड करिएगा, उसमें टोनर मत यूज करिएगा क्योंकि बच्चों की स्किन काफ़ी सॉफ्ट होती है।
और हम लोगों की स्किन थोड़ी सो बच्चों के मुकाबले तो हार्ड होती है, तो इसलिए आप इसका यूज़ केवल बच्चों पे न करके बड़ों पर करिएगा। तो फ्रेंड्स, हमारा अगला टिप है इस तरीके का नारियल को लेकर। तो हम जब भी नारियल पानी लेना चाहते हैं तो हमारा हमको नारियल पानी वाला गलत आ, मतलब कि जो होता है नारियल पानी थमा देता है, जो कि हम उसका भी उसे मलाई नहीं रहती है। अगर मलाई वाला मांगते हैं तो पानी वाला देता है, पानी वाला मांगते हैं तो मलाई वाला देता है। तो इसकी पहचान हम कैसे करें कि जो कि हमें करेक्ट नारियल का चूज़ करना हमें पता चल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम कौन-कौन से टिप्स फॉलो करें कि हमें नारियल अच्छा सा चूज़ करना हमें पता चल जाए। तो फ्रेंड्स, अक्सर क्या होता है, जब भी हम नारियल मलाई वाला होता है तो वो थोड़ा सा मतलब बड़ा हुआ रहता है और थोड़ा सा भारी हुआ रहता है, लेकिन ये कभी आप गलत फहमी मत रही, क्योंकि जिसमें मलाई होता है वो थोड़ा हल्का होता है और जो भारी होता है उसमें पानी ज़्यादा रहता है। तो इसलिए आप कभी भी नारियल लीजिए जो हल्का लगे तो उसमें समझ लीजिए मलाई है, और जो भारी लगे नारियल तो समझ लीजिए उसमें पानी है। आई होप कि ये टिप्स आपको अच्छा लगा होगा। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप। तो फ्रेंड्स, विम बार तो सभी के पास रहता ही है, तो चलिए चलते इसका बहुत ही अच्छा से मैं टिप्स बताऊंगी, जो कि विम बार तो हर किसी के घर में मिल ही जाता है और ये बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं होता है। और ये हम लेडीज़ों के लिए तो बहुत ही यूजफुल टिप्स है, क्योंकि हम लेडीज़ तो चाहते हैं कि एक एक पैसा बचाएं और अपने घर को अच्छे से हम चलाएं। तो आइए चलिए चलते इससे हम आज क्या बनाएंगे, जो कि हर लेडीज़ कहेगी वाह क्या बात है, ये टिप्स आपने पहले क्यों नहीं बताया। तो इस तरीके से हमारे पास ये ग्रेटर है, तो इससे हम क्या करेंगे, जो हमारा विम बार है इसको अच्छे से हम ग्रेट कर लेंगे। तो ये फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा समय आज ये जब हमारे पास कभी कभार क्या होता है विम जेल वगैरह नहीं होता है तो हम मार्केट से या फिर हमारे पास कोई है नहीं मंगाने के लिए, और कुछ ऐसा कुछ ऐसे बर्तन होते हैं जो केवल हम जेल में ही धुल सकते हैं, तो हम ये क्या करेंगे घर पर ही जेल बना के रख सकते हैं टेम्परेरी, और वो भी बहुत ही कम लागत में, मात्र पाँच या दस रुपये में। और आप एक बोतल लिक्विड जेल बना के रख लीजिए। इस तरीके देखिए मैंने इसको ग्रेट कर लिया और यहाँ पे मैंने पानी ले लिया है। तो मैंने पानी में इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ जब तब तक ये गल ना जाए अच्छे से हमारा जो विम बार है। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो हमारे पास कोई भी कंटेनर जो हमारा विम जेल का जो भी डिब्बा वगैरह होता है, ये छोटा सा इस जो थम्सअप वगैरह का बोतल होता है, उसमें आप इसको स्टोर करके रखिए और ये बहुत ही अच्छा सा हमारे सब चीज़ जो लिक्विड जेल नहीं काम करेगा वो हमारा ये काम कर देगा। तो चलिए चलते हैं फ्रेंड्स अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट टिप है फ्रेंड्स, ये जो हम मलाई वगैरह जब बना लेते हैं तो उसका ये जो खुर्ची होता है ये बच जाता है। हमारे यहाँ महर खुर्ची कुछ भी बोलते हैं, तो हम इसको बिना जाने समझे फेंक देते हैं, लेकिन इसमें बहुत ढेर सारा घी रहता है जो कि हम समझ नहीं पाते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पानी लेंगे, इसमें डाल देंगे और इसको खूब अच्छे से मतलब मिक्स करेंगे। जो भी इसके अंदर घी रहेगा वो ऊपर की तरफ़ उठ जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से आपको भी मिक्स करना है और इसको मिक्स करेंगे तो आप देख रहे हैं ऊपर जो चिकनाहट दिख रही है, ये समझ लीजिए ये हमारा घी है। तो हमारा ये घी इसमें काफ़ी कम से कम पचास सौ ग्राम तो हमारा घी ऐसे वेस्ट फेंक देते हैं महेर के साथ ही। लेकिन इस तरीके से आप टिप ये यूज़ करेंगे तो आप काफ़ी सारा मतलब घी इसमें से निकाल सकते हैं, जो कि हम लेडीज़ के लिए तो कड़ कड़ एक एक रुपए कोई भी चीज़ हम वेस्ट फेंक नहीं सकते। वो कहते हैं ना, आम के आम गुठलियों के भी दाम। तो आप देख सकते हैं कितना ढेर सारा इसमें घी निकला हुआ है, जो कि हम कभी देखते नहीं हैं और अपने महर जो खुर्ची है उसको हम फेंक सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर बताइएगा कि आप कहाँ से हैं और आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं, तो ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, तो मुझे भी पता चलेगा कि हाँ किस शहर में इसको क्या बोला जाता है। तो फ्रेंड्स, आप इसको आप फ्रिज में रख दीजिएगा, हमारा काफ़ी सारा घी निकल आएगा। तो चलिए चलते फिर से आपसे मिलते। Okay friends, bye.